नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड फिर एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN murgi palan पर। वीडियो देखने वाले हर मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा, हाँ दोस्तों दुनिया का सबसे बेहतरीन व्यवसाय है मुर्गी पालन का, दुनिया की सबसे बेहतरीन ब्रीड है दोस्तों देसी मुर्गी। आज देसी मुर्गी पालन का यह व्यवसाय घर घर तक पहुंच चुका है। इस व्यवसाय के माध्यम से कितने बेरोजगार युवा युवती, दिव्यांग विकलांग व्यक्तियों के साथ साथ वयस्क आबादी के सदस्यों को भी रोजगार प्राप्त हो रहा है। इस व्यवसाय ने लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दिया है। इस कारणवश कितने युवा युवती इस व्यवसाय को करियर के ऑप्शन के तौर पर चुनना चाहते हैं। ऐसी परिस्थितियों में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है और इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है। लेकिन ऐसी परिस्थितियों में जब आप देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय को चुनते हो, जब आप देसी मुर्गियों को संभालते हो, तो ऐसे में आपके सामने सबसे बड़ी एक समस्या उत्पन्न होती है कि आपकी मुर्गियों का वजन नहीं बढ़ता है। ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों एक ऐसा तरीका आपको आज बताऊंगा कि जिस माध्यम से 100% आपकी देसी मुर्गियों का वजन यहां पर बढ़ेगा, जिसके माध्यम से दोस्तों आपकी आमदनी में इजाफा होगा। यदि आप भी इस समस्या से जूझ रहे हो कि आपके फार्म पर भी मुर्गियों का वजन नहीं बढ़ रहा है, तो ऐसी परिस्थितियों में यह देसी उपाय कर लीजिए कि जिस माध्यम से घर पर ही दोस्तों उपाय करके आप अपनी मुर्गियों का वजन बढ़ा सकते हो। क्या आपको आपकी मुर्गियों का वजन बढ़ाना है दोस्तों घर पर ही? तो यह वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। पसंद आया तो लाइक कीजिए, किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना। तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं दोस्तों, आप सभी को मैं अपना मान चुका हूं, मानता रहूंगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर के घर का सदस्य मानते हो तो कृपया सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, उस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा।
तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गियां हो या मुर्गे हो, इनका वजन नहीं बढ़ता है, यह समस्या है। तो ऐसी परिस्थितियों में दोस्तों आप घर पर ही कुछ इलाज करके 100% देसी मुर्गियों का वजन बढ़ा सकते हो। लेकिन पहली बात कि देसी मुर्गी हो मुर्गे हो, इनका वजन क्यों नहीं बढ़ता है, यह देखना जरूरी है। तो इसमें सबसे बड़ी वजह हो, होती है दोस्तों गलत फीड मैनेजमेंट का इस्तेमाल। हाँ दोस्तों, हम क्या करते हैं कि मुर्गियों को संभालते हुए उनको गेहूं देते हैं, ज्वार देते हैं, बाजरा, मकाई, चावल, इसके अलावा उनको कुछ खिलाते ही नहीं है। कभी कभार मिली तरकारी तो डाल दी, मिली सब्जी तो डाल दी, इससे ज्यादा इसके अलावा हम कभी भी मुर्गियों को कुछ भी नहीं देते हैं। मुझे बताइए, सिर्फ मैं आपको एक ही खाना रोज खिलाऊं तो क्या आपकी बॉडी बन पाएगी? 100% नहीं। बॉडी को बढ़ाने के लिए अलग-अलग खाद्यों का इस्तेमाल करना पड़ता है। प्रोटीन्स के साथ-साथ फैट्स को बढ़ाना पड़ता है, तो ही दोस्तों हमारी मुर्गियों का वहां पर बॉडी स्ट्रक्चर बदलेगा और हमारी मुर्गियों का 100% यहां पर वजन बढ़ेगा। तो मुर्गियों का वजन बढ़ाने के लिए मुख्य चार पद्धति से काम करना पड़ता है। कौन-कौन सी वह पद्धतियां है आपको समझाता हूं। नंबर एक, गोबर खाद का इस्तेमाल। हाँ दोस्तों, यदि आपको आपकी मुर्गियों का वजन बढ़ाना है और उसके लिए खर्चा भी कुछ नहीं करना है, तो ऐसी परिस्थितियों में आप अपने घर पर दोस्तों वहां पर गोबर का खाद वहां पर जो है दोस्तों इस्तेमाल कीजिए। इसके लिए दोस्तों पांच फीट लंबाई, पांच फीट चौड़ाई और डेढ़ फीट की आप वहां पर जो है दोस्तों हम क्या कहते हैं कि उसको जमीन से नीचे गड्ढा वहां पर खोद दीजिए। यानी कि दोस्तों इस तरह से प्रबंध करके नीचे कूड़ा कचरा डालिए, ऊपर गोबर का खाद डालिए और उस पर दोस्तों आप वहां पर गुड़ और बेसन पानी इस्तेमाल कीजिए। देखिए दोस्तों इतना बदलाव होगा, क्योंकि दोस्तों इस गोबर के खाद्य में डिकम्पोज होते हुए कीड़े मकोड़े, अलिया, केचुए बहुत बड़े पैमाने पर वहां पर तैयार हो जाएंगे। इसकी वजह से क्या होगा दोस्तों, हमारी मुर्गियों को वहां पर गोबर के माध्यम से फीड मिलेगा। एक तो खर्चा आपका घटेगा, वो अलग बात है, लेकिन ऐसा प्रबंध करने से दोस्तों आप एक किलो गुड़, एक किलो बेसन 50 लीटर पानी में मिलाकर पूरे वहां पर गोबर के खाद पर वहां पर छिड़काव करोगे तो वहां पर कीड़े मकोड़े केचुए वहां पर दुगनी रफ्तार से बढ़ेंगे, जिससे मुर्गियों को यहां पर बहुत ही अच्छा फीड मिलेगा जिससे मुर्गियों को प्रोटीन फैट सभी मिलेंगे। और दोस्तों एक माह के भीतर आपके मुर्गियों का वजन आपको बढ़ा हुआ दिखाई देगा। मुझे बताइए, गोबर का यह जो गड्ढा तैयार करने के लिए क्या खर्चा बहुत लगता है? कुछ भी नहीं है, लेकिन हमने आज तक तैयार नहीं किया है। यह क्यों नहीं तैयार किया है दोस्तों, आपको एक बार ज़रूर सोचना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों नंबर दो, जो दूसरा इलाज है दोस्तों, यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण बात दोस्तों कि देखा गया है कि मुर्गियों को गेहूं, ज्वार, मकाई, बाजरा, चावल, इनके एवज में यदि आप जो आटे की चक्की होती है उसके नीचे जो वेस्टेज आटा पाँच रुपए किलो मिलता है उसको लाकर यदि उसमें आप जो वहाँ पर दोस्तों देखोगे तो उसमें थोड़ा पानी और उसमें थोड़ा सा सोया तेल और उसमें थोड़ा जो है दोस्तों टेस्ट के जितना नमक, और यदि उसमें जो खराब हुए हुए बॉयलर मुर्गी के हो या अपने घर के मुर्गी को अंडों को अच्छे से मिला दे और छोटे छोटे गोले बनाकर यदि हमारे मुर्गियों को दोगे तो मुर्गियां बड़े चाव से खाएंगी दोस्तों। और ऐसा देखा गया है दोस्तों कि रिसर्च के अनुसार जो चक्की का आटा होता है दोस्तों, उसे सही ढंग से अगर इस्तेमाल करोगे तो मुर्गियों के वजन में कम से कम 25% का इजाफा दो माह के दरमियान 100% होता है। यह बात की जानकारी आपको रखना 100% जरूरी है दोस्तों। इसलिए एक बात की जानकारी और रखिए कि यदि आप जो है दोस्तों आटे का इस्तेमाल चक्की के नीचे का नहीं करते हो तो कल से आटे का इस्तेमाल शुरू कर दीजिए, ताकि आपका खर्चा भी घटेगा और आपकी मुर्गियों का वजन अपने आप बढ़ जाएगा, है ना दोस्तों। यह देसी उपाय आपके लिए लाभदायक समझ कर लीजिए। जो तीसरा उपाय है दोस्तों, उस उपाय का नाम है दोस्तों फ्री रेंज का इस्तेमाल। हाँ दोस्तों, हमें क्या करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गियों को जो पैक शेड में संभालने से अच्छा है कि बाहरी वातावरण में मुर्गियों को छोड़ना है, यानी कि फ्री रेंज में मुर्गियों को वहाँ पर 100% हमें छोड़ना है दोस्तों। यदि हम यहाँ पर फ्री रेंज में मुर्गियों को छोड़ेंगे तो उसके हिसाब से हमें बहुत ही ज़्यादा दोस्तों लाभ होगा। लाभ की बात करेंगे दोस्तों तो लाभ कैसे होगा? तो बाहरी रेंज में जब मुर्गियां छोड़ी जाती है तो सहजल का पौधा होता है, अमरूद का पौधा होता है या दूसरे पौधे होते हैं कि जिसकी जड़ में दोस्तों मुर्गियों को वहां पर कीड़े मकोड़े मिल जाते हैं। और साथ ही में फ्री के वातावरण में जब मुर्गियां घूमती है दोस्तों तो ऐसे वातावरण में बहुत बढ़िया उनको घूम फिर कर फीड मिलता है, जिससे मुर्गियां बड़े चाव से फीड खाती है दोस्तों। इसकी वजह से मुर्गियों के बढ़ोतरी में फायदा होता है और उनके शरीर में ब्लड सर्कुलेशन भी बहुत बढ़िया होता है, जिसकी वजह से दोस्तों आप देखिए कि आपने यदि मुर्गियों को फ्री रेंज में छोड़ा तो आपकी मुर्गियों का वजन दोस्तों आपको कम से कम 15 से 25 प्रतिशत तक बढ़ता हुआ दिखाई देगा। और ख़ास करके देसी मुर्गियों को पैक करके यानी बंदिस्त जो संभाला जाता है वह सबसे गलत तरीका है। यह 100 प्रतिशत आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। इसलिए दोस्तों यहाँ से आगे जितना हो सके दोस्तों आप जो देसी मुर्गियाँ होंगी उनको खुला छोड़ दीजिए और बाद में परिणाम देखिए दोस्तों, बहुत बढ़िया रिजल्ट आपको इस माध्यम से मिलेगा, यहाँ पर देख लीजिए। चौथा और आखिरी इलाज दोस्तों की वेस्टेज मछली का इस्तेमाल। दोस्तों वेस्टेज मछली का इस्तेमाल करने से मुर्गियों के शरीर में एक्स्ट्रा एनर्जी वहाँ पर सम्मिलित होती है और इसमें विटामिन डी एक और ऑयल होता है जिसकी वजह से हड्डियाँ मजबूत होती है और हड्डियाँ मजबूत होने से अपने आप मुर्गियों का वज़न बढ़ा हुआ दिखाई देता है। इसलिए अभी तक आपने वेस्टेज मछली का वहाँ पर इस्तेमाल नहीं किया होगा तो दोस्तों मच्छी मार्केट में चली जाइए, जो मच्छी फेंकी जाती है उसको वहाँ पर खरीद लाइए, उसको भिगोकर हर मुर्गी के लिए हर दिन 20 से 25 ग्राम खिलाइए। दोस्तों आपको यकीन नहीं आएगा कि आपके मुर्गियों का वज़न दोस्तों बहुत ही बढ़िया तरीके से बढ़ेगा। इस तरीके से यदि आप देसी उपायों का इस्तेमाल करोगे तो 100 प्रतिशत आपके फार्म पर मुर्गियों का वज़न जो है दोस्तों डेढ़ गुना बढ़ता हुआ आपको दिखाई देगा और उसके लिए दोस्तों आपको अलग से कोई भी खर्चा करने की आवश्यकता भी यहाँ पर नहीं होगी। तो दोस्तों इस हिसाब से आपके मन में आता होगा कभी-कभी कि मैं मेरी मुर्गी को स्टार्टर खिलाऊं, फिनिशर खिलाऊं और जिस माध्यम से बाहरी फीड जो है लाकर उनको दिला दूं तो बहुत बढ़िया तरीके से वज़न बढ़ेगा। लेकिन दोस्तों जो बातें घर में उपलब्ध होती है उसके लिए खर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ से आगे इन चार उपायों का इस्तेमाल करके आप 100% घर पर ही मुर्गियों का वज़न तकरीबन 30 से 50% बढ़ा सकते हो। इसलिए दोस्तों पहली बात कि आपका गोबर का जो खा, खाद है वो क्या रेडी है देख लीजिए। नंबर दो, मुर्गियों को घूमने के लिए क्या सामने वाली तरफ जगह है। नंबर तीन दोस्तों, क्या चक्की के आटे का आप इस्तेमाल प्रति मुर्गी 20 ग्राम करते हो। और नंबर चार, क्या वेस्टेज मछली का इस्तेमाल हर दिन हर रोज हर मुर्गी के पीछे क्या 20 ग्राम आप करते हो। इसमें से जो बात आप नहीं करते हो उसमें सुधार कर लीजिए ताकि आपके मुर्गियों का वजन दोस्तों 30 दिन के दरमियान दरमियान कम से कम 30% बढ़ेगा। यह दोस्तों गारंटी से लिखकर यहाँ पर लीजिए। तो देखिए दोस्तों इस हिसाब से यदि काम करोगे तो मुझे लगता है कि बहुत आसानी से आप मुर्गी पालन के व्यवसाय से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर सकते हो।
लेकिन आपकी एक दोस्तों चाह है कि आपको मेरे साथ काम करना है, तो दोस्तों मैं आपको आमंत्रित करता हूं मेरे साथ काम करने के लिए, मेरा मार्गदर्शन, प्रशिक्षण, ट्रेनिंग पाने के लिए। तो दोस्तों आप एक काम कीजिए कि इसके लिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ इस क्रमांक पर संपर्क कीजिए। वहां पर आपकी बातचीत मेरे साथ हो जाएंगी, मैं आपको पूरी बातें समझाऊंगा। उसके बाद आपको ठीक लगे तो आप मेरे साथ जुड़ जाइए, नहीं तो छोड़ दीजिए, किसी पर जोर ज़बरदस्ती नहीं है। लेकिन ऐसा माना जाता है कि सही मार्गदर्शन के माध्यम से यदि हम आगे बढ़ेंगे तो 100% देसी मुर्गी पालन के माध्यम से हम लाखों का मुनाफा कमा सकते हो। इसलिए जिन्हें जिन्हें मेरा मार्गदर्शन, प्रशिक्षण, ट्रेनिंग पानी है, नंबर नोट कर लीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ। और इस नंबर पर कॉल करके दोस्तों अपना लाखों का मुनाफा कमाने का रास्ता खोल दीजिए दोस्तों 100%। तो इसके बारे में दोस्तों क्या है आपका ख्याल, आपकी मुर्गियों का वजन क्या कम होता है या बढ़ता है? कृपया इस इस्तेमाल के बाद मुझे 100% यहाँ पर बताइए। तो दोस्तों इस वीडियो के बारे में क्या है आपका ख्याल, कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलेगा। लेकिन मेरे हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को हाथ जोड़कर एक विनती करता हूं दोस्तों, आप सभी को यहाँ पर मैंने अपना माना है, मानता रहूंगा दोस्तों, इसलिए आप कृपया दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को वहां पर टच कर दीजिए और उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में एक घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चहेते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।